पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की हालत यह है कि वो एक कदम आगे लेते और दो कदम पीछे अभी उन्होंने कुछ ऐसा डिसिजन लिया है जिसे लेकर सारा पाकिस्तान कह रहा है कि आखिर फिर से क्यूं वकार यूनिस को फिर से पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में शामिल किया जा रहा है लेकिन इस बार एक नए रोल में इस बार वो कोच नहीं है बलकि उससे भी बड़े पोस्ट पे आ रहे हैं एक तरीके से वो पाकिस्तान क्रिकेट टीम के डिरेक्टर होंगे या आप कह सकते हों कि सारे पाकिस्तान के क्रिकेट अफिर्स वही रन करेंगे ये काम जेनेरली चेर्मेन का होता है लेकिन चेर्मेन के पास एथारिटी है पीसीबी में कि वो अगर चाहे तो किसी एक इंडिविज्वल को ये सारे काम करने को दे सकते हैं हाला कि administrative power अभी भी महसिन नकवी साहब के पास ही होगी जिनको नहीं पता उनको बता दू कि महसिन नकवी साहब पाकिस्तान के interior minister भी है interior minister पाकिस्तान का एक one of the most key profiles है एक key ministry है यह कैसी ministry है जो internal threats और जितने भी जुलूस होते हैं जितनी भी चीज़े होती है वो सब handle करना होता है इनको उसकी security देखना सब कुछ manage करना approvals देना ये सारा काम मोसिन नकवी साहब की portfolio में आता है as interior minister तो एक full time job के रहते वो एक दूसरा PCB chairman का job कैसे कर सकते हैं लेकिन छोड़ भी नहीं सकते समझ रहो ना पैसो की बात है छोड़ कैसे सकते है तो उन्होंने दोनों ले लिया है लेकिन उनके पास time नहीं है क्योंकि कई कई बार उन्हें कोलंबो जाना पड़ता है ICC की meeting के लिए कभी उन्हें कहीं और जाना पड़ता है तो interior ministry का का काम रुख जाता है तो अब उन्होंने ये decide कि कि किसी एक individual को ये सारा काम सौब दिया जाए और उनके हिसाब से वकार यूनिस से बड़ा visionary कोई नहीं है जो ये काम कर सके जिनको वकार यूनिस की history नहीं पता PCB के साथ वो मैं बता दू कि retirement के बाद वकार यूनिस 2006 में पाकिस्तान टीम के साथ जुड़े थे इन्जमाम उल्हक की captaincy में as bowling coach लेकिन एक साल के अंदर इन्जमाम और वकार यूनिस के बीच में छगड़ा हो गया क्योंकि वकार यूनिस full time coach बनना चाहते थे और इन्जमाम इसके खिलाफ थे उसके बाद 2010 में वो proper as a head coach टीम में शामिल हुए और उनके शामिल होने के कुछी दिनों बाद match fixing की जो सबसे बड़ी conspiracy हुई ये पाकिस्तान cricket में हाल फिलाल में जिसमें मुहमद आमिर सल्मान बट और मुहमद आसिफ पकड़े गए थे उसके अगले साल वर्ल्ड कप में जब पाकिस्तान बाहर हुई तो उस टाइम शाहिद आफरीदी जो उस टाइम के कैप्टन थे पाकिस्तान ODI टीम के और वकार यूनिस के बीच भी जबरदर जगड़ा हुआ था और ये PCB की रिपोर्ट में ये कोई ऐसा जगड़ा नहीं है जो हिडन बिहाइंड हिडन डोर्स हुआ हुई है सामने जगड़े की बात है जिसको लेकर काफी कॉंस्पिरेसी भी हुई थी उसके बाद थाड़ टाइम 2014 में वकार यूनिस फिर से हेड कोच बनके आये पाकिस्तान के टीम में PCB के तरफ से अपॉइंट होके आये और वहां आने के बाद मिस्बा के साथ उन्होंने कुछ दिन काम किया वहां पर भी सब को याद होगा कि सरफराज एहमद जो उस ताहमें के मर्जिंग क्रिकेटर उनके साथ वकार यूनिस ने काफी नाइन साफी की ती उनको टीम में जगह नहीं देते थे कुछ लोगा कहना है कि जिस जगह से सरफराज एहमद बिलॉंग करते हैं उस जगह के क्रिकेटर्स को जादा लाइक नहीं किया जाता मैं नाम नहीं लेना चाहता बड़ कुछ इस आप कह सकते हो कि परफॉर्मेंस के बियॉंड एक इनडेफिनिट बैकिंग थी कि वो चाहे जो भी करें लेकिन सरफराज को चांस नहीं दिया जाता था इवेंचुली जब सरफराज को मौका मिला उन्होंने मैन अफ दो मैच परफॉर्मेंस दी इवेंचुली एक साल के बा उसके बाद 2019 में जब मिस्बा रेटायर होने के बाद PCB की तरफ से हेड कोच, सेलेक्टर सारे डेजिगनेशन लेकर वापिस आए तो वही वकार यूनिस जो मिस्बा की कैप्टेंसी में हेड कोच थे वह मिस्बा के हेड कोच बनने पर असिस्टेंट कोच बन किया गए और आकिप जावेद ने उस टाइम ये कहा कि वकार यूनिस के पास पैसे कमाने के अलावा कोई सोच नहीं है क्योंकि वकार यूनिस को जब मौका मिलता है वो कमेंटेटर बन जाते हैं मौका मिलता है वो हेड कोच बन जाते हैं लेकिन वो कोचिंग से रिलेटेड ना तो कोई कोर्स करते हैं ना किसी जूनियर टीम के साथ काम करते हैं अब जेनरली जो कोचिंग के लाइन में घुस चुके हैं जैसे अब ही आप राहुल द्रविड की भी बात कर लो तो राहुल द्रविड ने भले ही अभी नैशनल टीम की कोचिंग छोड़ दिये वो तीवी पर आ जाते हैं वो कमेंटेटर बन जाते हैं वो कोचिंग से रिलेटेड कोई भी चीज सिखना नहीं चाते हैं ना तो वो कोई कोर्स करते हैं वो वापिस आ जाते हैं और मौसी नकवी सahaब यह सारी हिस्ट्री जानते हुए भी वकार यूनिस को वापिस ले आए आपको ये भी बता दू कि मुहम्मद आमिर ने वाकार यूनिस के वापिस आने के बाद मुहम्मद आमिर थे जिन्होंने सबसे पहले उसी टाइम पे इंटरनेशनल क्रिकेट से अपने रेटार्मेंट अडाउंस की थी क्योंकि उन्होंने कहा थे कि मैं वाकार यूनिस के साथ काम नहीं कर पकता 2021 में जब रमीज राजा पॉइंट हुए थे PCB के चेर्मेन उसी वक्त वाकार यूनिस ने रिजाइन कर दिया था जबकि उस टाइम वर्ल्ड कप आना बाकी था तो वाकार यूनिस ने इतने फड़े किये हैं इतने जड़े किये हैं नहीं कभी कोई आप कह सकते हो कि विजन रखा है और इतना सफो जानने के बाद मोसी नकवी साब ने उनको अपॉइंट किया है तो मुझे समझ नहीं आ रहा है कि वो सरजरी किसकी कर रहे हैं वो एक्जाक्ली कर क्या रहा है वो तो पूरी पाकिस्तान टीम को बरबाद कर रहे हैं जब उन्होंने वर्ल्ड कप के बाद अपनी गलती सुधारने की बात की थी जब उन्होंने कहा था कि मैं सरजरी करूंगा जब उन्होंने वहब रियाज और अब्दुर रजाक को निकाला था शाहिन चाफरीदी को बेन करने की बात भी मीडिया में आ रही थी ये अपना काम दूसरों पर दे के चले जा रहे हैं, अभी तीन-चार महीने में पाकिस्तान के टीम फिर हर जगे हार जाएगी, तो ये सारा मलवा वगार यूनिस के उपर डाल देंगे, कि इससे हुआ नहीं मैनेज, फिर ये एक मीटिंग बुलाएंगे, जिसमें 10-20 क्रिकटर आएंगे, सब अपने अपने आइडिया देंगे, और उसके बाद फिर सही एक किसी नए आदमी को पकड़ के उसे रिस्पॉंसिबिल्टी देंगे, आपको दो दिन पहले एक वीडियो में मैं बटा चुका हूँगे, कैसे वहब रियाज, जिनको चीफ सेलेक्टर के पोस्ट से हटाया गया था, उन्हें अभी मालिटिप्स बेजा गया है कोचिंग के लिए, वकार यूनिस के हाथ में जितनी अथौर्टी दी गई है, वो मैं आपको बता दू कि वकार यूनिस ही डिसाइड करेंगे कि किस प्लियर को अनुसी देनी है, किसे नहीं देनी है, कौन सा प्लियर किस फॉर्माट में खेलेगा, सेलेक्शन कमिटी में कौन लोग होंगे, कोचिंग को कैसे मैनेज करना है, ये सारा काम वकार यूनिस के हाथ में है, तो अब पाकिस्तान क्रिकेट का क्या होगा, ये वकार यूनिस जाने, मोसी नकवी साब जाने, लेकिन हमें तो साब साब दिख रहे हैं, के पाकिस्तान क्रिकेट कहां जा रही है, अब वो दिन दूर नहीं, जब बंगलादेश और श्री लंका पाकिस्तान को पाकिस्तान में जाकर test क्रिकेट हराएंगे, जबकि वो खुद अपने देश में नहीं जीत पा रहे हैं क्योंकि पाकिस्तान क्रिकेट इस वक्त ऐसी सिचुएशन में है जहां हर दिन नहीं नीज निगल गया रही है अब देखते हैं आगे क्या होता है कि वोचिंग गाइस थैंक यू